मुझे जो Grapes बनाने हैं वो क्या बनेंगे, वो इसके अंदर ही बनेंगे। इसका जो ब्रांच का पार्ट है, यहाँ से मेरे ब्रांच का पार्ट जाएगा, यहाँ से मेरा लीफ जाएगा और ये इतने एरिया में मेरा ये स्ट्रक्चर आ जाएगा। तो कभी भी आपको ड्राइंग करना हो तो एक ऐसा नेचुरल चीजों में एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि नेचुरल चीजों में अगर आप आर्टिफिशियल की तरह बनाएंगे ना तो वो रियलिस्टिक उसका इमेज खत्म हो जाता है।
तो बट रफ ड्राइंग
तो जैसे हम रियल Grapes देखते हैं तो किसी भी ग्रेप का, हर ग्रेप का साइज बिल्कुल सेम नहीं होता, या वो हर, हर ग्रेप रेगुलर सर्कुलर नहीं होता, तो इसलिए आप भी वैसे नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो नेचुरल चीजें जो होंगी आप उनमें थोड़ा बहुत इम्परफेक्शन जरूर देंगे। प्रॉपरली एकदम होता है ये यूं रहता है, तो अगर यूं रहेगा तो लाइट हमारी इस पोर्शन पे आएगी तो इधर तो नहीं जाएगी, राइट।
गुच्छा जो
अगर ये फ्लैट रहता तो लाइट आती तो पूरे एरिया पे जाता, ये हमारा पूरे एरिया पे जाता, क्लियर है। बट गुच्छा तो ऐसा मुड़ा रहता है, थ्री डी रहता है, तो लाइट हमारा इस पे आएगा, इधर के अंगूरों पे पड़ेगा तो इधर के अंगूरों पे तो नहीं पड़ेगा।
Yes sir.
तो अगर हम लाइट कंसीडर करते हैं इस साइड से, इधर के अंगूर जो है ये बिल्कुल सेंटर का एरिया हुआ, मतलब ये उठा हुआ है, ये हमारा ऐसे है एरिया, राइट। तो अगर इस तरीके से मुड़ा हुआ है ये, तो यहाँ लाइट आया, यहाँ तक तो लाइट आ रहा है मेरा अंगूर पे, बट इधर तो एरिया डार्क हो गया। देखो इधर का साइड मेरा लाइटर रह गया और इधर थोड़ा सा एक डार्क टोन हमारा निकल के आ गया। तो सेम इसी तरीके से दूसरे अंगूर में भी करेंगे, इसमें भी करेंगे। इधर स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। लाइंस को एक दूसरे पे चलाना है तो ही वो एक दूसरे में सबमर्ज होंगी, क्लियर है। आपको ये ध्यान देना है कि लाइंस एक दूसरे में सबमर्ज तभी होंगी जब आप एक दूसरे पे चलाओगे लाइंस को। अगर अलग-अलग लाइंस बनाओगे तो फिर वो सबमर्ज नहीं होंगी ना। पेंसिल एक दूसरे पे जब चढ़ेगा तो ही तो वो एक दूसरे में शेड बनेगा, अगर अलग-अलग करेंगे तो, तो लाइंस दिखेंगे फिर। तो ये कुछ नीचे वाला भी जो है, ये भी एरिया हमारा कुछ इस तरीके से एक स्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। इसको भी एक स्ट्रक्चरल वैल्यू रेडी कर देंगे हम, ठीक। जैसे ये हो जाए, चलो आगे स्टार्ट करें। अब जैसे हमको क्या करना है, अब देखो एक चीज का ध्यान रखना है ये कि मैंने जो स्पॉटलाइट्स ये बनाई है, ये लाइंस तो आपको दिखाने के लिए थोड़ी सी डार्क की है ना, बट ये लाइंस दिखनी नहीं चाहिए, तो आपके शेड से ये स्पॉटलाइट क्रिएट होगा, ठीक है, वो ध्यान देना। तो अभी हम इसको बाद में रबर से इरेज भी कर देंगे, पर फिलहाल अब देखो, अब डार्क टोन स्टार्ट करो। तो अब जैसे ये टू बी हुआ, ये एच बी हुआ, टू बी हुआ, फोर बी, तो फोर बी के लिए हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा और कम कर देंगे, ठीक है। ये जो पोर्शन है इसको हम हल्का हल्का सा डार्क टोन्स को बढ़ाना शुरू करेंगे। जैसे जैसे ये डार्क टोन्स हम बढ़ाएंगे वैसे वैसे हमारा जो एरिया है अपने आप क्लियर होता जाएगा।